पाकिस्तान के लेजेंट क्रिकेटर वसी मकरम ने बोला है कि भारत को अलाव करना चाहिए पाकिस्तानी क्रिकेटर्स को IPL में खेलने के लिए और भारत के क्रिकेटर्स को भी पाकिस्तान सुपर लीग में खेलना चाहिए ऐसा उन्होंने अभी एक स्टेट्पेंट दिया है हाला कि वसी मकरम उन चुनिंदा प्लियर्स में से एक है जो ट्विटर पर या अपने सोसल मीडिया प्लेटफोर्म पर कभी भी भारत के अगेंस्ट पॉलिटिकल बात नहीं करते हैं साकी पाकिस्तानी क्रिकेटर साहिद अफ्रीदी शुम ईबगतर और भी बहुत सारे करिकेटर अपने देखा होगा अपने प्लेटफोर्म पर करते हैं وسیم اکرم نے آئی پیل میں KKR के लिए बॉलिंग कोच की आपने देखा हुआ जॉब की है और KKR उन सीजन में जीती भी थी तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो के और बढ़ते हैं फिर आखरी में वीडियो में बात साबिक अप्तान पाकिस्तान टुकी टीम وسیم اکرم ने खाहिश का इज़ार करते हुए कहा है कि चाहता हूँ कि पाकिस्तानी क्रुकी टीम के नए खिलाडी आई पिल का हिसाब बने खेल को सियासत का निशाना बनाना नहीं चाहिए मगर ये दोनों मुमाले के हकुमतों काफ मसला है और जब तक हकुमतें फैसा नहीं करती ही तब तक आई पिल में शर्कत जाहर मुम्किन नहीं हो सकती وسیم اکرم ने का है कि वो इस बात पर अफसुर्दा है कि पाकिस्तानी क्लाडी आई पिल खेलने का मौका गवा रहे है मैं चाहता हूँ कि पाकिस्तानी क्लाडी आई पिल और भारती क्लाडी पाकिस्तान सुपर लीग खेल सके وسیم اکرم का मजीद कहना था कि उन्हें खुशी होगी अगर बाबराजम मजबत तरीके से भारती कफ़तान बिरात कोली के साथ अपना मوازना जारी रखें और कोली की तरह मजीद मुस्टाकिल मजजी के साथ अच्छी क्रिकेट कहलते रहें तो हसन पहले शायद अफरीडी ने बात बोली कि खेलना चाहिए पाकिस्तान प्लेयर्स को बात करने चाहिए पाकिस्तान ट्रिकेट बोट को IPL से related BCCI से और आब वसी मकरम ये बात कह रहे हैं तो वाकिए क्या इतना बड़ा नुकसान है क्योंकि पाकिस्तान सुपर लीग भी तो है ना पाकिस्तान के पास देखें पाकिस्तान सुपर लीग तो है मगर एक टॉप आपको यादो का टॉप लीग भी आइपल भी हुई है जिसमें पूरे वर्ट के प्लेर्इस के कहले पर जाकर बड़ी पाकिस्तान के खेले वहाँ पर जाकर प्実क्तान पेच बड़ीकार तो है वहाँ था बड़ीह से ऑहां से उज़ए है भाकिस्तान की रेंट मैं चाहिए वह कोई पाकिस्तान तो नाइटीज में हमने टूर उत्रे से अराम का हमने वो केला इंडिया में जाके आधर अबादकन में और पिर चंदीकड में जैसे चंदीकड जैसे जगा हैं वहां की अमाम वहां की लोग जाएं वो पाकिसानी प्लेयर्स को बहुत आर्टिस्टों को बहुत लाइक भी करते हैं वहां पजाके 90 बात हैं भोंके डूर किये बाद पाकिसान को जुए साथ एडिया प्लेस के अगेंस जिसकी वहां साथ रूड है पाकिसान युटार के और शू बखना आप लोग ने क्वाहिए इसके प्रभ्रम मुल्किक खषीद्गी दोनों हकूमत की जैसे भात करने क हुकूमत में कर्शीदगी है जिसकी बाइस दोनों खिलाडी या दोनों मुलकों की बाहमी स्रीज नहीं हो सकते लेकिन हम देखते हैं जैसे पहले तला ने बताया कि शाहिद खान आफरीदी ने बयान दिया वसी मकरम ने बयान दिया इसकी क्या वज़ा समझते हैं आप तेके एक तो कम ब्रेहार्ट बहुत जादा होते हैं मेरे खाल में हम माशलयर से हमें हर चैलिंज आ सामना करना आता है अगर हम इडिया की बात करें इंडिया बचा के हम लोगों ने सीरीज भी ज़दा ये पाकिस्तान टीम ने और जाब मिना जैसे कोज भी थे हमाँ पर वसी मकरम जैसे बॉलर्स थे हैं वकार नहीं जैसे बॉलर्ड थे सकलाइन मुश्ताग जैसे वावस्पिनर थे तो इस ट पाकिस्तान अधर क्यारें में जो हैगति थे हैं तो पाकिस्तान जो है जो प्लयर्स जो है उनकी मोट्यूशन बहुती हैं और वो चाहते हैं अब हर चलिज़ को कबूरें मवाजना कर रहे हैं वो जारी रखें और ही तरह मुस्तकिल मिजाजी से जिसरा विरात कोली परफॉर्म करते आ रहे हैं हाला कि उन्हेंने कोई खासी अची परफॉर्मसी ने दिखाई इस साल ऐसे ही वो करते रहें तो यह तो बैक टू दू पैविलीन हो गई ना बात कि बाबराजम खुद कह रहे थे कि मुझे कम्पेर ना किया जाए मुझे मैं तो पसंद करता हूँ वे रात कोली को लेकिन फिर वसी मकरम कह रहे हैं कि आप कम्पेर करें नहीं मगर वसी मकरम के अपने नाइस ट्रेम वो अपनी तरफ से एक बूस्ट अप करें बाबराजम को मगर बाबराजम जो है एक टांपर प्लेर है और वो बस सर जुखा के जो हो कोशिश कर रहा है कि अपनी परफॉर्मिस देते रहे और मैंने पहले भी गा कि हैं को विडियो वारल तो बाबराजम पर इसे प्रेशर आते नहींगे बीच में तो डेफिनल्टी वो प्रेशर के शक्राह होते लेंगे और अपर प्रेशर होगे जो खेले का कोई भी प्लेर के लेगा तो उससे परफॉर्म नहीं होगा बिल्कुल असन्न यह बात आप सही कह रह होगा कि टैस्टीम की कप्तानी का सेरा बाबराजम के सर सजने को जा रहा है तो आप कैसा मज़ने के अजर अली को इस कप्तानी से हटाना चाहिए पहले उनको कप्तान बनाया पिर सर्फराज एमद को लाया गया पिर सर्फराज को उटाया एक बार पिर अजर को लाया गया दुबारा उनको उटाने की बाते की जा रही है पिशले साल का उनका ये बयायन है और साहिद अफरीदी हर दूसरे तीसरे दिन अपने ट्विटर में कस्मीर, इंडिया, मुसल्मान, मोदी ये वो करते रहते हैं और इसी तरीके की कुछ बात है शोई बक्तर भी करते हैं और वही शोई बक्तर पाकिस्तान में अपने शो गेम ओन में बोलते हैं कि भारत ने, BCCI ने दुनिया की करकेट को तबाह कर दिया है IPL की वज़े से सारी दुनिया की करकेट तबाह हो रही है और ये ही शोई बक्तर कश्मीर, कश्मीर ये मतलब करकेट को पॉलिटिक्स से ना जोड़े और ये खुदी कश्मीर कश्मीर करते हैं लेकिन वसीम अकरम पाकिस्तान के साथ सबसे बड़े करकेटर्स अभी तक की हिस्ट्री के सबसे बड़े लेजन्ड में कहूँगा मैंने इनको हाला की देखा तो नहीं है जब करकेट देखना स्टार्ट किया तब ये रेडायर हो चुके थे वसीम अकरम ऐसी कोई दो उसरी दोगले तरीके की बातें नहीं करते हैं उन्होंने सीधा सीधा बोला है कि पाकिस्तानी करकेटर्स को आई पिल में अलाव करना चाहिए आपको पता है पाकिस्तानी करकेटर्स आई पिल का पहला सीजन 2008 में जो हुआ था मार्च अपरील में उसमें पार्टिसेट किया था शौय बेक मार्च के बाद जो अब नॉवमबर में Mumbai अटेक्स हुए जब से पाकिस्तानी प्लियर बैन है IPL में इंडिया पाकिस्तान के relationship अच्छे नहीं है political होगा किरकेटर किरकेट अगर इंडिया पाकिस्तान के बीच कोई भी बात आती है तो दोस्तों आपको क्या लगता है पाकिस्तानी करकेटर्स को IPL में अलाव करना चाहिए हाला कि बसीम अकरम उन चुनिंदा करकेटर्स में से एक है जिन्नों ने आज तक कोई भी उल्टी सीदी बात नहीं की है तो आप से request रहेगी प्लीज चैनल को subscribe करें like करें और अपने